हे गाइस, आज मैं आपको बताऊंगा कि आपको YouTube tax form कैसे फिल करना है। अगर आप इसे फिल नहीं करते तो यूएस टैक्स 24% लगेगा। फिल करने के बाद केवल 15% लगेगा और अगर आपने इसे टाइमली फिल नहीं किया तो आपकी पेमेंट भी होल्ड हो सकती है। स्पेशली न्यू यूट्यूबर जिनको अभी तक एक बार भी पेमेंट नहीं मिली, उनको खास ध्यान रखना है। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सब कुछ समझाऊंगा कि आपको फॉर्म कैसे फिल करना है। आपको सब कुछ बिल्कुल ध्यान से देखना है, वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना है, क्योंकि इसमें हर स्टेप काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसलिए हर बात का खास ध्यान रखना है। सबसे पहले आपको अपना गूगल एडसेंस ओपन करना है और ऊपर की तरफ ही नोटिफिकेशन आ रखा है, आपको यहाँ सिंपली एक्शन पे क्लिक करना है। इसके बाद ये पेज ओपन होगा, आपको यहाँ नीचे की तरफ लिखा हुआ है टैक्स Info, यानी कि ऐड tax Info, इस पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद जिस जीमेल आईडी से आपका एडसेंस अकाउंट बना हुआ है उसका आपको एक बार यहाँ पे पासवर्ड डालना है, ठीक है। पासवर्ड डालने के बाद इसमें आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है, एक बार वेरिफिकेशन इसमें ज़रूरी होती है। इसके बाद आपके सामने ये पेज ओपन होगा और इसमें लिखा हुआ है what type of account is Rahul Rai, यानी कि राहुल इंडिविजुअल पे क्लिक करना है, और अगर नहीं है तो नॉन पे क्लिक करना है। तो मैं इंडिविजुअल पे क्लिक कर देता हूँ, नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपके सामने नीचे की तरफ थोड़ा सा एक क्वेश्चन और शो करेगा, are you a citizen और resident of the United State. तो मेरे को नो पे क्लिक करना है क्योंकि मैं यूएस में नहीं रहता, ठीक है। तो मैंने नो पे क्लिक कर दिया, मैं नेक्स्ट पे क्लिक कर देता हूँ। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद मेरे सामने ये दो ऑप्शन खुल गए हैं, select W eight tax form type. इसमें दो तरह के फॉर्म आ रहे हैं। अगर आप यूएस में रहते हैं तो आपको नीचे वाला फॉर्म पे क्लिक करना है, अगर आप यूएस में नहीं रहते हैं तो आपको ऊपर वाला फॉर्म फिल करना है। तो मैं ऊपर वाले पे क्लिक कर देता हूँ और ये मैंडेटरी है इंडियन के लिए, w eight B E N, यानी कि जो ऊपर वाला फॉर्म है मुझे इस पर क्लिक करना है और नेक्स्ट पे क्लिक करना है। तो मैं सिंपली अपना इस पर क्लिक करके start W eight B E N form पे क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद मेरे सामने ये वाला पेज ओपन होगा, मैं आपको नीचे करके दिखा देता हूँ। फर्स्ट नंबर पे टैक्स आइडेंटिटी आ रहा है, इसमें मेरा नाम शो कर रहा है, नीचे की तरफ लिख रहा हुआ है डी बी ए, ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसे फिल करें या ना करें। इसके नीचे आ रहा है कंट्री, मुझे यहाँ पे अपनी कंट्री सेलेक्ट करनी है। सिंपली मुझे इस पर ओपन करना है और अपनी कंट्री सेलेक्ट करनी है इंडिया। इंडिया आ गया यहाँ पे। अब मुझे थोड़ा सा नीचे जाना है। अब यहाँ पे ये पूछ रहा है फॉरेन टी I N number, ये ऑप्शनल है, लेकिन हमें यहाँ पे क्या डालना है, अपना पैन नंबर, ठीक है। तो ये बहुत ध्यान देने वाली बात है, आपको ध्यान रखना है। जो फॉरेन टी I N है ये हमारा पैन नंबर है, ठीक है। और नीचे की तरफ भी ऑप्शनल है, यहाँ पे कुछ भी फिल नहीं करना। तो मैं फटाफट अपना पैन नंबर डाल देता हूँ।
मैंने यहाँ पे अपना पैन नंबर डाल दिया है और सिंपली मुझे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। फिर मेरे सामने ये वाला पेज ओपन होगा। टैक्स आइडेंटिटी मेरी कंप्लीट हो चुकी है। एड्रेस आ रहा है, यहाँ लिख रहा है परमानेंट रेसिडेंस, मुझे इस पर क्लिक करना है। इस पर टिक करने के बाद मैं थोड़ा नीचे आ जाता हूँ। नीचे की तरफ मेरे को अपना यहाँ पे कंट्री सेलेक्ट करनी है और अपना वही एड्रेस डालना है जो मेरा आधार कार्ड में है, ठीक है। यानी कि जो मेरा, जो भी मैंने इसमें एड्रेस प्रूफ लगा रखा है उसमें जो मेरा वो है एड्रेस वही लगाना है, जो पहले भी मेरा एडसेंस में सेव था, ठीक है। मुझे वापस से वही एड्रेस यहाँ पे फिल करना है, तो मैं फटाफट से उसे फिल कर देता हूँ। सब कुछ डालना है, सिटी, पिन कोड, स्टेट वगैरह सब कुछ डालने के बाद नीचे की तरफ यहाँ पे मेरे को ओके करना है, पोस्टल एड्रेस इज़ सेम, ठीक है। अगर आपका सेम है बिल्कुल तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है और नेक्स्ट पे क्लिक करना है। फिर आपके सामने ये पेज ओपन होगा टैक्स ट्रीटी का। यहाँ पे आपको क्या करना है, आप पढ़ सकते हैं are you claiming a reduced rate of withholding under a tax treaty. तो ये पूछ रहा है नो या येस, तो हम पे सिंपली क्या करना है, येस पे क्लिक करना है और नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जब मैंने येस पे क्लिक करा तो एक टिक और मांग रहा है, उसके नीचे कंट्री भी मांग रहा है, तो कंट्री मैंने इंडिया सेलेक्ट कर ली है। इसके बाद इस पर ब्लू टिक पे भी क्लिक करके और नीचे इंडिया आ गया हमारा। अब हमारे सामने ये पेज आएगा नीचे की तरफ, यहाँ पे तीन चीज़ पूछ रहा है, तो मेरे को सर्विस पे क्लिक करना है। जैसे मैं सर्विस पे क्लिक करूँगा यहाँ पे दो ऑप्शन आ जाएंगे, आर्टिकल और विद होल्डिंग। तो आपको यहाँ पे आर्टिकल सेवन एंड पैराग्राफ वन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे दो फोल्डर आ गए, आर्टिकल और विद होल्डिंग का, ठीक है। तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ पहले वाले पे। अब यहाँ पे दो आ रहे हैं तो मैं आर्टिकल सेवन एंड पैराग्राफ वन पे क्लिक कर देता हूँ। अब वापस विद होल्डिंग पे यहाँ पे मुझे जीरो परसेंट पे क्लिक करना है, ठीक है। तो दोनों का आपको ध्यान रखना है, आर्टिकल सेवन और जीरो परसेंट, ठीक है। उसके बाद नीचे यहाँ पे टिक कर दीजिए। टिक करने के बाद नीचे एक और टिक करना है आपको, और वापस से ये दो ऑप्शन पूछ रहा है, तो ध्यान दीजिए यहाँ पे आर्टिकल बारह एंड पैराग्राफ टू ए ट्वेल्व, ठीक है, और फिफ्टीन परसेंट रिड्यूस। उसके बाद नीचे की तरफ एक ब्लू टिक आ रहा है, इस पर भी क्लिक कर दीजिए। इस पर क्लिक करने के बाद नीचे की तरफ एक और आ गया अदर, आपको इस पर भी क्लिक करना है। अदर पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे दो फोल्डर और आ गए। यहाँ पे आपको आर्टिकल ट्वेल्व एंड पैराग्राफ टू ए और वही पंद्रह परसेंट, और यहाँ पे नीचे की तरफ ब्लू टिक पे फिर से क्लिक करना है। ब्लू टिक पे क्लिक करने के बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। आपके सामने ये पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे लिख रहा है डॉक्यूमेंट प्रीव्यू, यानी कि जो हमारा जो फॉर्म है वो पूरा का पूरा यहाँ पे शो हो रहा है, फिल हो चुका है। अब यहाँ पे यहाँ पे मुझे आई कंफर्म पे क्लिक करना है, ठीक है। तो मैं आई कंफर्म पे क्लिक कर देता हूँ और हमारा जो फॉर्म हमें अभी फिल करा है वो हमारा सबमिट हो जाएगा। मुझे नेक्स्ट पे क्लिक करना है, तो मैं नेक्स्ट पे क्लिक कर देता हूँ। अब यहाँ पे ये पेज ओपन हुआ है सर्टिफिकेट वाला, मैं आपको थोड़ा नीचे जाकर दिखा देता हूँ। अब यहाँ पे ये ऑप्शन आ रहा है फुल लीगल नेम, यानी कि जो मेरा नाम है एडसेंस अकाउंट में मेरे को वहाँ पे ये डालना है, तो मैं नाम डाल देता हूँ अपना पूरा। तो मैंने यहाँ पे अपना पूरा नाम लिख दिया है। अब नीचे की तरफ आ रहा है are you the person listed in the signature section, तो येस और नो पूछ रहा है, तो मुझे येस पे क्लिक करना है। तो मैं येस पे क्लिक कर दिया, yes I am the person listed in the signature, यानी कि मैं हूँ section and am completing this form on my own behalf, यानी कि मैंने ये फॉर्म खुद फिल करा है, ठीक है। तो मैंने येस पे क्लिक करके नेक्स्ट पे क्लिक कर दिया। इसके बाद हमारे सामने ये पेज ओपन हुआ है, activities and services perform in US and affidavit, ठीक है। तो यहाँ पे येस और नो का ऑप्शन आ रहा है।
तो जैसे मैंने नो पे क्लिक करा, नीचे की तरफ एक ब्लू टिक आ रहा है I certified at the service, ठीक है। तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। इसके सामने ये दो ऑप्शन आ गए हैं। पहला है I am providing tax info for a new और existing existing payments profile that has not received payment. मैं आपको दोनों ही समझा देता हूँ। नीचे वाला क्या है, अगर आपने पहले कभी भी एडसेंस से पेमेंट ले रखी है तो आपको नीचे वाले पे क्लिक करना है। अगर आप नीचे वाले पे क्लिक करते हैं तो सिंपली नेक्स्ट के बदले सबमिट का ऑप्शन आएगा, ओके। लेकिन मैं पहली बार पेमेंट ले रहा हूँ तो मेरे को ऊपर वाले पे क्लिक करना है फॉर अ न्यू, ओके। तो मैं ऊपर वाले पे क्लिक करता हूँ। ऊपर वाले पे मैंने क्लिक कर दिया क्योंकि मैं पहली बार ले रहा हूँ तो मैं नेक्स्ट पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही मैंने नेक्स्ट पे क्लिक करा, टैक्स रिपोर्टिंग, ठीक है, ये ध्यान देने वाली बात है। अब ये बता रहा है कि आपको US tax document delivery presence, यानी कि जो हमारी डॉक्यूमेंट्री है टैक्स की, वो आपको डॉक्यूमेंट के साथ बाई पोस्ट चाहिए या फिर पेपरलेस, ठीक है। तो जो भी हमारा रजिस्टर्ड एड्रेस है वहाँ पे इसके डॉक्यूमेंट आ जाएंगे टैक्स के। तो मैं गो पेपरलेस पे क्लिक कर देता हूँ, कौन इतना टाइम वेस्ट करेगा। तो मैंने गो पेपरलेस पे क्लिक कर दिया। अब इसमें कुछ एग्रीमेंट वगैरह हैं, आप इसे पढ़ लीजिए। और नीचे की तरफ I accept the paperless delivery agreement पे साइन इन करके अपना नीचे की तरफ सबमिट पे क्लिक कर दीजिए। सबमिट करते ही आप देख सकते हैं स्टेटस अप्रूव्ड, सबमिटेड डेट भी आ गई है और सबमिटेड बाय मेरा नाम भी आ चुका है, ठीक है। और ये तीनों तरह के क्लेम मेरे सेटल्ड हो चुके हैं। फॉर्म डब्ल्यू एट और copyright, picture, services, default by default, सब कुछ इसमें क्लेम मेरा हो चुका है। तो गाइस बहुत ही आसान था और अपना एड्रेस वगैरह आप देख लीजिए, बिल्कुल सेम आ रहा है कि नहीं आ रहा। और ये मेरा अप्रूव हो चुका है। अब मैं आपको एक बार अपने वाई स्टूडियो में भी दिखा देता हूँ। ये मेरा वाई स्टूडियो है, यहाँ पे आप डॉलर का साइन देख रहे हैं, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद आप देखिए राइट साइड में getting paid, setup complete, great job, you are completed payment. अब ये मैं आपको जूम करके एक बार दिखा देता हूँ। सेटअप मेरा कंप्लीट हो चुका है और great job, you have completed payment setup, ठीक है। यानी कि मेरा जो पेमेंट का जो सेटअप था वो कंप्लीट हो चुका है, मेरा फॉर्म बिल्कुल फिल हो चुका है। और नीचे की तरफ एक मैसेज हो जा रहा है, ये वैसे सबको पता ही होगा कि ट्वेंटी फर्स्ट से लेकर ट्वेंटी सिक्स तक हमारी जो पेमेंट होती है वो आती है। तो फ्रेंड्स बहुत ही आसान था इस फॉर्म को फिल करना, थोड़ा सा ध्यान देने वाली बात है। और आपको अगर कोई कंफ्यूजन है तो जैसे जैसे मैंने फॉर्म फिल करा है आप बिना कुछ सोचे समझे वैसे ही फॉर्म फिल कर दीजिए, क्योंकि अगर आप इंडिया में रहते हैं तो आपको ऐसे ही फॉर्म फिल करना है, ठीक है। इससे अलग आपको कुछ भी इसमें फेरबदल नहीं करना, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ सबको समझ में आ गया होगा। तो thanks for watching this video and subscribe this channel. अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर SUBSCRIBE कर दीजिए, जिससे हमारी लेटेस्ट वीडियो आपको सबसे पहले मिले और बेल आइकन को भी।